नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। और आज हम टेस्ट परफॉर्म करने वाले हैं एल्बुमिन का, ठीक है, जो कि BCG मेथड से होने वाला है। किट आपको डिटेल बताएंगे क्या क्या चीज़ें उसमें होते हैं, किस तरीके से टेस्ट को परफॉर्म करते हैं Semiautomatic biochemistry analyser में। टेस्ट परफॉर्म करने से पहले उसके अंदर जो लिटरेचर आता है उसको पढ़ना बहुत ज़रूरी है, उसमें जो जानकारी दिया गया है उसको रीड आउट करना बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखें, ठीक है। जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो हम आपको बता देते हैं, समरी वगैरह आप देख लें, प्रिंसिपल एग्जाम में पूछा जाता है, मेथड का नाम पूछा जाता है, तो वो आप याद रखेंगे, ठीक है। इसके अंदर रिएजेंट आपको देखने को मिलेगा, अभी हम रिएजेंट ओपन करके दिखाएंगे क्या क्या चीज़ें आते हैं उसमें, कौन कौन से रिएजेंट है, कैसे दिखाई देता है, सब आपको पता चलेगा, ठीक है भाई। रिएजेंट को कैसे स्टोर करके रखना है, स्टैंडर्ड आता है, रिएजेंट आता है, उसको दो से आठ डिग्री टेम्परेचर आपको मेंटेन करके रखना है। ओपन किया है तो थर्टी डे तक इसका रहता है टाइम, ठीक है। स्पेसिमेन आप सबको पता है, हम सीरम से टेस्ट परफॉर्म करते हैं, ठीक है। अब जो नेक्स्ट जानकारी आपके लिए क्या है, जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ इसमें होने वाला है, एनालाइजर का कैलिब्रेशन। एनालाइजर का कैलिब्रेशन भी हम करके दिखाएंगे, प्रोसीजर कैसे करते हैं, ये सारा चीज़ आपको अभी प्रैक्टिकल दिखाने वाले हैं, ठीक है। अब यहाँ पर जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, रिएजेंट का system test parameter. Test parameter इसी के अकॉर्डिंग आपका टेस्ट परफॉर्म होगा, इस बात को आपको ध्यान में रखना है। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है यही चीज़ है। मैं बार बार बोल रहा हूँ कि ये जो चीज़ें हैं यहाँ पर, यही आपके Semiautomatic biochemistry analyser पर फीड करना है या सेट करना है, तभी आपका एनालाइज़र सही एक्यूरेट रिपोर्ट आपको जनरेट करके देगा, अदरवाइज़ नहीं देगा। थोड़ा बहुत भी मिस्टेक गड़बड़ होगा पैरामीटर सेट करने में तो आपका रिपोर्ट गड़बड़ आएगा, इस बात को आपको ध्यान में रखना है। सारा चीज़ रिएक्शन टाइप क्या है, एंड पॉइंट सेट कर दीजिए। मैंने अलग-अलग वीडियोस में मैंने बताया कुछ टेस्ट का पैरामीटर कैसे सेट करते हैं, अलग-अलग एनालाइज़र का अलग-अलग है, बाकी सेम है सारा चीज़, ज़्यादा कुछ डिफ़िकल्ट है नहीं, बस उसको ऑपरेट करने का सिस्टम अलग होता है, बाकी सारी चीज़ें उसमें मेंशन रहता है। ये सारा चीज़ आप सेट कर सकते हैं। डायरेक्शन इंक्रीजिंग है, 630 नैनोमीटर वेवलेंथ है, कभी-कभी एग्जाम में पूछ लेता है, ये आप याद रखेंगे। फ्लो सेल टेम्परेचर 37 है, जीरो सेटिंग आप रिएजेंट से करेंगे। इंक्यूबेशन टाइम 37 है, ठीक है। इंक्यूबेशन टाइम टेम्परेचर और टाइम क्या है इसका, वन मिनट है, डिले टाइम पाँच सेकेंड है। यूनिट क्या होने वाला है, gram per decilitre. Blank absorbance limit, wavelength, reagent volume कितना होने वाला है, एक हज़ार माइक्रोलीटर, एक हज़ार माइक्रोलीटर आप रिएजेंट वॉल्यूम लेंगे। सैंपल वॉल्यूम आप कितना लेंगे, टेन माइक्रोलीटर, ठीक है। तो एक हज़ार रिएजेंट पर टेन माइक्रोलीटर आपका सैंपल वॉल्यूम होने वाला है। Standard concentration four gram per decilitre, exam में पूछता है, आप याद रखेंगे, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ें हैं। रीडिंग टाइम आपका दस सेकेंड है, लीनियरिटी दस ग्राम पर डेसीलीटर, ठीक है भाई। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यही होने वाला था। आप टेस्ट का प्रोसीजर आप देख लेंगे, टेस्ट का प्रोसीजर क्या होने वाला है, क्या क्या चीज़ें हैं, आपको पिपेटिंग क्या क्या चीज़ें करने हैं वो आप देख लीजिए यहाँ पर लेफ्ट साइड में।
आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है कि ब्लैंक स्टैंडर्ड या कैलिब्रेशन भी इसको बोलते हैं, ठीक है, या टेस्ट है। तीन टेस्ट ट्यूब आपको लेना है, वन टू थ्री, तीन टेस्ट ट्यूब आपके पास होना चाहिए, ब्लैंक का, स्टैंडर्ड का और टेस्ट का। तो इसमें एल्बुमिन का रिएजेंट एक हज़ार माइक्रोलीटर, एक हज़ार माइक्रोलीटर, एक हज़ार माइक्रोलीटर तीनों में लेना है। एल्बुमिन का स्टैंडर्ड, स्टैंडर्ड वाले में आपको लेना है केवल दस माइक्रोलीटर। उसके बाद सैंपल सीरम जो आपको होने वाला है ये दस माइक्रोलीटर आपको टेस्ट वाले में लेना है। इतना हो गया, बहुत आसान है। अभी टेस्ट प्रैक्टिकल करके दिखाएंगे, आपको समझ में आ जाएगा। इंक्यूबेशन आपको कितना, एक मिनट के लिए रखना है, thirty seven degree temperature. Read आपको करना है सिक्स थर्टी नैनोमीटर, जो कि आपको सेट करना है एनालाइजर पर, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। और उसके बाद रेफरेंस रेंज वगैरह देख सकते हैं, तीन दशमलव पाँच से पाँच, ठीक है, फाइव पॉइंट जीरो ग्राम पर डेसीलीटर, ये आप देख लें। एल्बुमिन ग्लोबुलिन का रेशो एग्जाम में पूछता है, वो आप याद रखेंगे। बाकी चीज़ें हैं जो कि आपके यहाँ पर काम के होने वाले हैं, तो ये सारी चीज़ें आप पढ़ लें। तो अब हम टेस्ट परफॉर्म करके देखेंगे किस तरीके से टेस्ट को परफॉर्म किया जाता है। अब हम टेस्ट परफॉर्म करने वाले हैं। हमारे पास रिएजेंट का किट है, यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है एल्बुमिन BCG लिखा हुआ है। आपको टोटल तीन यहाँ पर बॉटल मिलेगा। छोटा बॉटल आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, ये आपके स्टैंडर्ड का बॉटल है। एल्बुमिन BCG स्टैंडर्ड यहाँ पर दिया हुआ है, कितना वॉल्यूम इसमें है वो सारा चीज़ इसमें मेंशन रहता है, एक्सपायरी डेट सब रहता है, ठीक है। अब इसके बाद दो बॉटल और हैं जो कि आपका सेम बॉटल है, ये आपका एल्बुमिन का रिएजेंट है, ठीक। एल्बुमिन का रिएजेंट आपको पचास एम एल का BCG यहाँ पर देखने को मिल रहा है। इसमें भी सारी चीज़ें मेंशन है। कलर आप देख सकते हैं किस तरीके से इसका कलर होता है, कई बार एग्जाम में पूछ लेता है तो वो भी आप याद रखेंगे, ठीक है भाई। उसके बाद माइक्रोपिपेट आपको चाहिए है दो, जो कि एक हज़ार माइक्रोलीटर हमने सेट कर लिया है और दस माइक्रोलीटर हमने सेट कर लिया है। उसके बाद ड्राई टेस्ट ट्यूब हमारे पास क्लीन तीन है, ब्लैंक स्टैंडर्ड और टेस्ट हमने यहाँ पर लेबल किया हुआ है, आपको देखने को मिल रहा होगा, बिल्कुल सीरियल से हमने रखा हुआ है। उसके बाद सीरम का सैंपल है जिसमें हमें टेस्ट परफॉर्म करना है, एल्बुमिन का पता लगाना है इसमें कितना है। उसके बाद हमारे पास Semiautomatic biochemistry analyser है जिसमें इंक्यूबेशन भी, इंक्यूबेटर सेट है वहाँ पर इंक्यूबेशन के लिए। तो अब हम आपको डिटेल में बताएंगे कि किस तरीके से इस टेस्ट को परफॉर्म किया जाता है। सारा चीज़ हमारे पास जो रिक्वायरमेंट है वो हमारे पास अवेलेबल है। अब यहाँ पर एक हज़ार माइक्रोलीटर का हमने पिपेट लिया हुआ है। पहला बॉटल हमने उठाया है एल्बुमिन रिएजेंट का, जो कि यहाँ पर देखने को मिलता है। अब हम हज़ार माइक्रोलीटर यहाँ से लेंगे रिएजेंट और आपको ब्लैंक वाले तीनों टेस्ट ट्यूब में आपको हज़ार हज़ार डालना है, जो कि हमने प्रोसीजर आपको बताया था। पहले हमने ब्लैंक में लेना है तो ब्लैंक वाले ट्यूब में हमने ले लिया है हज़ार माइक्रोलीटर। उसके बाद फिर हज़ार माइक्रोलीटर हम लेंगे और ये हम ट्रांसफ़र करेंगे किस में, स्टैंडर्ड वाले टेस्ट ट्यूब में। स्टैंडर्ड वाले टेस्ट ट्यूब में हम ट्रांसफ़र कर देते हैं हज़ार माइक्रोलीटर। आसानी से समझेंगे, बिल्कुल आसान है टेस्ट प्रोसीजर, ठीक है। फिर से हमें हज़ार माइक्रोलीटर लेना है और हज़ार माइक्रोलीटर हमने लिया और टेस्ट वाले ट्यूब में हमें इसको ट्रांसफ़र कर देना है। तो ये सिंपल है, इतना आपको स्टेप समझ में आ गया कि हज़ार हज़ार माइक्रोलीटर आपको रिएजेंट लेना है, जो कि रिएजेंट आर वन आप इसको बोल सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से हमारे पास आ गया। अब हम स्टैंडर्ड वाला ट्यूब हमने उठाया है, स्टैंडर्ड वाला बॉटल, जिसमें हमें दस माइक्रोलीटर लेना है और स्टैंडर्ड है तो हम स्टैंडर्ड वाले ट्यूब में ही ट्रांसफ़र करेंगे, ठीक है। ब्लैंक वाले में कुछ भी नहीं है, केवल एक हज़ार माइक्रोलीटर रिएजेंट लिया है। अभी स्टैंडर्ड वाले में हमने दस माइक्रोलीटर स्टैंडर्ड बॉटल से हमने लिया है रिएजेंट स्टैंडर्ड का और इसमें ट्रांसफ़र कर दिया है। और इसको अच्छे से मिक्स करना है, इस बात को ध्यान रखना। देखो कलर चेंज हो गया, रिएक्शन हुआ, तो इसको अच्छे से मिक्स कर दीजिए आप प्रॉपर, ताकि रिएक्शन अच्छा हो। ग्रीन कलर में आपको चेंज हो रहा है। उसके बाद टिप आपको चेंज करना है, ठीक है, उस बात का ध्यान रखना है, टिप आपको चेंज करना है, नहीं तो आपका कंटामिनेशन हो जाएगा। जो माइक्रो पिपेट का टिप होता है नीचे, ये दिख रहा है, वो चेंज करते रहते हैं, ठीक है, हर एस्पिरेशन पर। बाकी एक ही बॉटल में आप यूज कर रहे हैं तो कोई, कोई दिक्कत नहीं है। तो अब यहाँ पर हमने सीरम लिया है दस माइक्रोलीटर एक्स्ट्रा है तो आप उसको वाइप कर सकते हैं। उसके बाद टेस्ट वाले ट्यूब में हमें क्या करना है, इसको ट्रांसफ़र करना है। तो इस तरीके से आप इसको ट्रांसफ़र कर दीजिए, ठीक है। रिएक्शन हुआ, देखिए कलर चेंज हो गया, समझ में आ रहा है। तो इस तरीके से आपको ये कलर चेंज देखने को मिल रहा है। अब इसको आपको क्या करना है, एक मिनट के लिए इंक्यूबेशन करना है, जो कि हमने पहले आपको बताया हुआ है। तो ये हमारे पास तीन ट्यूब हैं, इसको आप इंक्यूबेशन के लिए रख दीजिए। टाइम स्टॉप वॉच आपके पास होनी चाहिए, तो हम आप घड़ी में भी देख सकते हैं। बाकी स्टॉप वॉच है तो उसका भी आप यूज कर सकते हैं। बाकी बेटर रहेगा स्टॉप वॉच रखिए, अलार्म बजेगा, उसी के अकॉर्डिंग आपको काम करना है। अब हमारे पास इंक्यूबेशन टाइम कंप्लीट हो चुका है। अब हम एल्बुमिन पे जाएंगे आपके Semiautomatic biochemistry analyser पर, ठीक है, टेस्ट में जा कर के। तो ये आपको एस्पिरेट वाटर बोल रहा है, मतलब ब्लैंक वाला आपको यहाँ पर एस्पिरेट कराना है। तो इस तरीके से आप ब्लैंक वाला ट्यूब लेकर के आप इसको एस्पिरेट करा दीजिए। एस्पिरेट करने के बाद यहाँ पर आपका डिले टाइम चालू हो जाता है और उसके बाद यहाँ पर जो भी एब्जॉर्बेंस होगा रीड कर लेगा और सेट कर लेगा एनालाइजर आपका ब्लैंक। ठीक है भाई, ये भी बहुत आसान था, इतना आपको समझ में आ गया। जब आप टेस्ट परफॉर्म करेंगे प्रैक्टिकल तो आपको इसी तरीके से फॉलो करना है, ठीक है। इसके बाद एनालाइजर खुद कमांड करेगा, आपको बताएगा स्टैंडर्ड मोड पे यस कर दीजिए। आपको स्टैंडर्ड के लिए बोल रहा है तो आप स्टैंडर्ड वाला बॉटल लीजिए और उसके बाद इसको एस्पिरेट करा दीजिए। ये हमारे पास स्टैंडर्ड वाला बॉटल है, इसको आप मिक्स करके आप दोबारा से इसको आप क्या कर सकते हैं, इस तरीके से एस्पिरेट करा दीजिए। स्टैंडर्ड मांगा है तो स्टैंडर्ड वाला बॉट ट्यूब आपको लेकर के इसको एस्पिरेट करा देना है। एस्पिरेट हमने करा दिया है, उसके बाद टाइम चालू होगा और आपको यहाँ पर स्टैंडर्ड का कंसंट्रेशन, स्टैंडर्ड आपको यहाँ पर सारा चीज़ मेंशन करके रीड करके दे देगा, ठीक है। तो इस तरीके से इसका टाइम ख़त्म होता है, सारा चीज़ मेंशन कर दिया। अब आपको सैंपल मोड पे लेने को बोल रहा है तो आप इसको यस कर दीजिए और आपके पास सैंपल मोड के लिए आपके पास टेस्ट वाला ट्यूब है, इसको लेना है और आपको एनालाइजर को एस्पिरेट करा देना है। इस तरीके से आपने बटन दबाया और उसके बाद एस्पिरेट किया एनालाइजर ने।
और अब आपको क्या कर देगा ये, कुछ टाइम के बाद, डिले टाइम के बाद आपको फाइनल रिपोर्ट कैलकुलेट करके आपका एनालाइज़र देने वाला है और वही आपका फाइनल रिपोर्ट होगा। ठीक है, थोड़ा बहुत इसमें इंक्रीज आएगा क्योंकि ऑलरेडी हम लगा करके देख चुके हैं। 5.4 आ रहा है रिजल्ट इसका एल्बुमिन का। ठीक है, इस तरीके से फाइनल रिपोर्ट है आपका एल्बुमिन का। तो thank you so much video देखने के लिए। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि नोटिफिकेशन आपको मिल सके।